Hello everyone, this is Anurag Joseph. I will be teaching you anatomy and physiology. जितने भी बच्चे हैं उन सब का welcome. और आज हम थोड़ा सा Stomach को देखेंगे, basic anatomy and basic physiology को पढ़ेंगे, कैसे Stomach काम करता है, Digestive system में क्या-क्या आपके ऑर्गन्स इन्वॉल्व है, कौन-कौन से आपके एंजाइम सीक्रेट होते हैं, हार्मोन सीक्रेट होते हैं, वो कैसे आपके फूड को डाइजेस्ट करते हैं, हम थोड़ा सा वो सब देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि Stomach कौन से सिस्टम का पार्ट है। तो stomach is a part of digestive system, ठीक है। एंड Digestive system जो आपका होता है वो माउथ से चालू होता है, माउथ से चालू होता है, ईसोफेगस बनता है, फिर आपका Stomach आता है, फिर आपका स्मॉल इंटेस्टाइन और आपका लार्ज इंटेस्टाइन भी आता है, जिसके कि तीन पार्ट्स होते हैं, ascending colon, transverse colon, sigmoid colon and rectum. तो हमारा आज फोकस रहेगा थोड़ा सा माउथ पर, या फिर जिसको आप बोलते हैं ओरल कैविटी। हम थोड़ा सा आज देखेंगे Stomach को और थोड़ा सा स्मॉल इंटेस्टाइन को हम आज पढ़ेंगे। सिर्फ बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे, कोई सी भी रटने वाली चीज़ हम आज नहीं पढ़ेंगे। सिर्फ हम आज देखेंगे कि कौन सी चीज़ कैसे काम करती है। आज ये जो क्लास आपकी है इससे आपके कंसेप्ट बनने वाला है, आपको कुछ मैं रटवाने नहीं वाला हूँ इस क्लास में। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि आपकी जो ओरल कैविटी होती है, ठीक है, वो जनरली तीन चीज़ों से मिलके बनी होती है, ठीक है। एक तो आपकी होगी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ टंग, टंग, दूसरा आप कह सकते हो आपके हो जाएंगे टीथ्स, है ना, तीसरा आप बोल सकते हो आपकी सलाइवरी ग्लैंड्स, ठीक है। तो अगर आप इन तीनों चीज़ों को अगर आप मर्ज कर दोगे तो, और ये सब चीज़ आपको विजिबल है, आपको ये सब चीज़ दिख सकती है। ये आपकी टंग हो गई, है ना, ये आपकी सलाइवरी ग्लैंड्स हो गई, एंड आपके टीथ भी बना देते हैं, ये आपके टीथ्स हो गए, ठीक है, और ये आपकी ओरल कैविटी हो गई, ठीक है। ये जो पार्ट है आपका ओरल कैविटी हो गया। तो ये तीन स्ट्रक्चर्स जो हमारे हैं, teeth, salivary gland and tongue, ये तीन, तीनों का बहुत बड़ा रोल रहता है आपके डाइजेशन में। जब आप खाने को खाते हो फर्स्ट टाइम, ठीक है, जब आप खाना को खाते, उसके भी पहले अगर आप जाए तो जब आप खाने को देखते हो, जब आप खाने को देखते हो, है ना, खाना खाने से पहले जब आप खाने को देखते हो, उसकी जो स्मेल आती है, उन सबसे आपकी एक वेगस नर्व होती है, ठीक है, वेगस नर्व होती है जो कि स्टिमुलेट हो जाती है, है ना। जब भी आप किसी खाने के बारे में सोचते हो, थॉट आता है आपको, या फिर आपको स्मेल आती है खाने की, तो ये क्या करते हैं, ये दोनों चीज़ें आपकी सलाइवरी ग्लैंड को स्टिमुलेट कर देती है। क्या सिक्रीट करने के लिए? सलाइवरी अमाइलेज सिक्रीट करने के लिए, ठीक है। And it is very important, क्योंकि जो सलाइवरी अमाइलेज है, है ना, वही क्या करेगा, आप दांत से खाने को क्या करते हो, छोटे छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक करते हो, ठीक है। तो आपका जो तीथ है, तीथ क्या करेगा, स्मॉल पार्टिकल्स में ब्रेक कर देगा फूड को, और ये जो स्मॉल पार्टिकल्स है, जो खाने के स्मॉल पार्टिकल्स है, इनको ये सलाइवरी अमाइलेज क्या करेगा, उसको ये स्टार्च में तोड़ देगा। It will break down the smaller food particles into starch. तो सलाइवरी अमाइलेज जो कि सलाइवा, सलाइवरी ग्लैंड ने जो सिक्रीट किया था, उसने क्या किया, आपके फूड को क्या किस में कन्वर्ट कर दिया, स्टार्च में कन्वर्ट कर दिया। तो ये आपके ओरल कैविटी का काम है, ठीक है। तो ये बेसिक सा introduction था, ठीक है। हो सकता है आपको थोड़ा सा भी डाउट हो, लेकिन ये एक इंट्रोडक्टरी क्लास है, आपको समझ में आना चाहिए कि चीज़ें कैसे काम करती है, है ना, किसका कितना वेट है, कितने सेंटीमीटर, कितना मीटर, कितना, वो सब रटने वाली चीज़ आपको मैं बाद में समझा दूंगा। पर पहले आपको समझ में आना चाहिए कि आपका जो माउथ है उसमें हमने जो तीत पड़ा, दांत, जो कि थर्टी टू होते हैं, सिक्सटीन ऊपर सिक्सटीन नीचे, ठीक है, इनका काम है मैकेनिकल ब्रेकडाउन, या फिर इसको हम बोलते हैं मैकेनिकल डाइजेशन भी बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। और जो केमिकल डाइजेशन होता है ओरल कैविटी के अंदर, जो हम केमिकल डाइजेशन पढ़ते हैं वो होता है आपका सलाइवरी अमाइलेज के थ्रू। तो ये डिफरेंस है। फिर आपने जो खाना खाया है, है ना, वो अब आपने हो सकता है कि आपने खाने में, हो सकता है कि आपने दाल सब्जी रोटी जो भी खाई हो, लेकिन एक बार मुंह में जाने के बाद एक गोला बन जाता है। तो ये जो आपका प्रोडक्ट बन गया है जिसमें कि सब्जी है, रोटी है, दाल है, है ना, ये जो प्रोडक्ट बन गया है इसको हम बोलस बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि अब रोटी मिक्स हो चुकी है सलाइवा से, है ना, भिंडी की सब्जी मिक्स हो चुकी है सलाइवा से, तो एक, एक ठोस आपका एक पार्टिकल बन गया है, सॉलिड, है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, बोलस। फिर ये बोलस को आप क्या करोगे, एनगल्फ करोगे। कैसे एनगल्फ करोगे, कौन हेल्प करेगा एनगल्फ करने में? तो टंग हेल्प करेगी। टंग क्या करती है, फूड को हेल्प करती है सलाइवा से मिक्स होने में। It helps the food, sorry, it helps food mix with saliva. और दूसरा इसका फंक्शन क्या है, आपका स्वेलोइंग में काम आता है, ठीक है। स्वेलोइंग जो होती है वो टंग के थ्रू ही हो, होती है। और तीसरा है कि जो टंग है इसमें टेस्ट बड होते हैं, है ना। तो क्या करता है टेस्ट बड होने के कारण, टेस्ट बड होने के कारण आपको आइडिया रहता है कि खाना कैसा है, कितना नमक है, कितना सॉल्टी है, एक सेंसरी फीडबैक आपको मिल जाता है, ठीक है। तो एक सेंसरी फीडबैक आपको मिल जाता है ना। जो टंग है, टंग से भी आपकी नर्व जाती है, वेगस नर्व है ना, उसको सप्लाई करती है, ठीक है। तो ये हम नर्व सप्लाई तो हम बाद में पढ़ेंगे, पर ये हमने जो प्रोसेस पढ़ी पूरी, हमने जो पूरी प्रोसेस पढ़ी कि ये केमिकल digestion स्टार्ट हुआ है ना, मैकेनिकल ब्रेकडाउन हुआ, ये पूरा आता है आपके सेफेलिक फेज़ के अंदर, ठीक है। ये आप डाइजेशन के फेजेस पढ़ोगे तो सबसे पहला फेज़ होता है सेफेलिक फेज़, ठीक है, जो कि चालू हो जाता है आपके खाना खाने से पहले ही, खाना को देखकर, खाने की स्मेल से, खाने की बातों से, ठीक है, यहाँ तक कि इमेजिनेशन से भी कई बार चालू हो जाता है, क्योंकि खाने को देखकर, खाने को स्मेल करके, खाने को, खाने के बारे में सोचकर, ये सब सिग्नल कहाँ जाते हैं, ब्रेन को जाते हैं। और ब्रेन क्या करता है, वेगस नर्व के थ्रू, है ना, वेगस नर्व आपकी ऑटोनॉमिक नर्व है जो कि किसको स्टिमुलेट करती है, सलाइवरी ग्लैंड को और आपके Stomach को। सलाइवरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करके सलाइवा सीक्रेट होता है, Stomach को स्टिमुलेट करके एच सी एल प्रोड्यूस होता है। तो ये जो स्टार्टिंग की प्रोसेस थी ये सेफेलिक फेज़ है, ठीक है। तो सेफेलिक फेज़ में क्या है, आपकी ऑप्टिक नर्व, आपकी ऑलफैक्ट्री नर्व, आपकी वेस्टिबुलोकॉक्लियर नर्व, ये तीनों नर्व, ठीक है, स्टिमुलेट करेंगी ब्रेन को, ब्रेन के कुछ सर्टेन एरियाज को, जो कि फिर स्टिमुलेट करेगी आपके सलाइवरी ग्लैंड, Stomach और दूसरे डाइजेस्टिव ऑर्गन्स को। यानी कि आप कह सकते हो कि ये जो सेंसरी इनपुट है इसके कारण आपका ब्रेन पैरासिम्पैथेटिक एक्टिविटी बढ़ा रहा है, ठीक है। पैरासिम्पैथेटिक एक्टिविटी का मतलब ही है, क्या है मतलब, रेस्ट एंड डाइजेस्ट। तो ये आपकी समझने की चीज़ थी कि कैसे आपका प्रोसेस ऑफ digestion स्टार्ट होता है। तो हम साथ में डील करेंगे, ANATOMY भी पढ़ेंगे और आपकी Physiology भी देखेंगे। तो जो खाना आपका एक बार बोलस बन गया, अब ये बोलस ईसोफेगस के थ्रू हमारे Stomach में जाएगा, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं, कुछ तो प्रोसेस होगी जिसके थ्रू ईसोफेगस से आपके Stomach में जाएगा, है ना। आप बैठ के खाते हो, कई बार लेट लेट के खाते हो, तब भी खाना आपके Stomach तक पहुंच जाता है, क्योंकि आपका जो ईसोफेगस है उसमें एक मस्कुलर लेयर है जिसका नाम है मस्कुलरिस। अगर आप ईसोफेगस को देखोगे, ये वाला पार्ट अगर हम इसको जूम करके देखते हैं, टॉप व्यू देखते हैं ईसोफेगस का, तो एक लेयर आएगी मस्कुलरिस, ठीक है, ये स्मूथ मसल से बनी है। किससे बनी है? स्मूथ मसल से। आपका जो पूरा एलिमेंट्री कैनाल है वो तीन लेयर से ही बना है। म्यूकोसा जो कि सबसे इनर मोस्ट है, सब म्यूकोसा, फिर आपकी मस्क्यूलरिस, ठीक है, और भी लेयर्स है, है ना, सेरोसा भी आती है, पर ये तीन बेसिक लेयर जो है आपके पूरे एलिमेंट्री कैनाल में आपको मिलेगी। तो हम बात कर रहे हैं मस्क्यूलरिस की। तो मस्क्यूलरिस बनी होती है स्मूथ मसल की, और यही स्मूथ मसल को हमारी ऑटोनॉमिक नर्व सप्लाई करती है, ठीक है, जिसमें कि हमने एक एग्जांपल दिया था वेगस नर्व का। तो ये आपको समझना है कि ये जब स्मूथ मसल्स, ये स्मूथ मसल जब एक रिदम में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करेगी, ठीक है, प्रॉक्सिमल हमेशा कॉन्ट्रैक्शन होता है और डिस्टल हमेशा रिलैक्सेशन होता है, तभी तो आपकी एक वेव बनेगी। सपोज करो आपका ईसोफेगस है, तो अगर यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हुआ और आपका जो डिस्टल पार्ट है ईसोफेगस का वहाँ पे डायलेशन होगा, तभी तो जो फूड है वो आगे की तरफ बढ़ पाएगा, सीधी सी बात है, ठीक है। तो जब भी आपका पेरिस्टालसिस होता है तो प्रॉक्सिमल जो पार्ट है ईसोफेगस का उसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है और जो डिस्टल पार्ट है उसमें रिलैक्सेशन होता है। तो I hope कि आपको, अ, थोड़ा सा introduction समझ में आया हो कि कैसे आपका सेफेलिक फेज चालू होता है, कैसे आपका पेरिस्टालसिस होता है। फिर आपका जो फूड है वो पहुंचता है आपके Stomach तक, लेकिन Stomach तक जाने के लिए एक स्फिंक्टर बीच में आ जाता है, ठीक है। स्फिंक्टर क्या है? एक मसल है, है ना, स्मूथ मसल ही है, लेकिन थोड़ा सा इसका साइज़ बड़ा रहता है, थोड़ा सा इसमें हाइपरट्रॉफी रहती है। और ये मसल जो है, ये मसल क्या कर सकती है, ये जो आपकी ओपनिंग है इसको ओपन भी कर सकती है या फिर क्लोज भी कर सकती है। तो स्फिंक्टर ऐसी स्पेशलाइज्ड मसल्स होती है, है ना, जिसके ऑटोनॉमिक मसल्स होती है, आपकी स्मूथ मसल्स होती है, जो कि क्या करती है, ओपनिंग और क्लोजिंग करती है, ठीक है। और जनरली जो आपके स्फिंक्टर रहते हैं उनका काम ही रहता है कि किसी भी चीज़ को होल्ड करके रखना। तो जब आपका कार्डियक स्फिंक्टर ओपन होता है तो यहाँ पे आपका एक और स्फिंक्टर है जिसको हम बोलते हैं पाइलोरिक स्फिंक्टर, ये क्लोज रहता है। क्यों क्लोज रहता है? ताकि खाना आपके पेट में ही रहे, डायरेक्ट स्मॉल इंटेस्टाइन में नहीं चले जाए। क्योंकि जब खाना आपके Stomach में आता है तो खाने को पहले डाइजेस्ट होना पड़ता है, डाइजेस्ट होने के बाद ही खाना कहाँ जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, ड्यूडेनम में जाता है। तो इसलिए पाइलोरिक स्फिंक्टर कुछ समय तक क्लोज रहता है, ठीक है। तो फिर हम देखते हैं इसमें कि Stomach में फूड एंटर कैसे होता है, ठीक है। ये आपका Stomach है, ठीक है। अब कार्डियक स्फिंक्टर इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि हार्ट के लेवल पे प्रेजेंट है, इसलिए इसको अपन बोलते हैं कार्डियक स्फिंक्टर। अब आपको एक और चीज़ समझनी है, वो ये है कि जब सेफेलिक फेज स्टार्ट होता है, आप खाना चालू करते हो तो कार्डियक स्फिंक्टर ओपन रहता है, ठीक है। कार्डियक स्फिंक्टर स्टेज ओपन, एक सेकेंड इसको ग्रीन से कर देते हैं, अच्छे से दिखेगा। कार्डियक स्फिंक्टर ओपन रहता है, मगर आपका जो पायलोरिक स्फिंक्टर है वो क्लोज रहता है। यहाँ पे आपका जो पायलोरिक स्फिंक्टर है वो क्लोज रहता है, ठीक है, ताकि हम फूड को स्टोर कर सकें। आपने जो भी बोलस खाया है वो अल्टीमेटली इस रीजन से आएगा। इस रीजन को हम बोलते हैं कार्डिया, ये हमारा कार्डिया रीजन है, ठीक है। इसको मैं कलर कर देता हूँ थोड़ा सा अच्छे से ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। ये जो आप देख रहे हो रीजन, इसको हम कार्डिया रीजन बोलते हैं, जहाँ से फूड एंटर होता है, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है इसको हम कार्डिया बोलते हैं, यहाँ ये वाला पार्ट को। और जो ये वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं फंडस। और फिर आपका जो ये वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं बॉडी। और जो आपका एंड वाला पार्ट है, ठीक है, ये वाला पार्ट, इसको हम बोलते हैं पाइलोरस। तो ये आपको रीजन थोड़े बहुत याद होने चाहिए। मैंने आपको सिर्फ काम के ही रीजन्स बताए हैं, और भी रीजन्स होते हैं पर हमने उसके बारे में डील नहीं किया है। तो जो फूड है वो कार्डिया रीजन पे एंटर होता है, फंडस में जाता है, थोड़ा सा टेम्पोररी स्टोर होता है वहाँ पे, और फंडस से आता है बॉडी में, और बॉडी से जाएगा पाइलोरस में। तो होगा क्या, बॉडी में आपका केमिकल डाइजेशन होगा, और केमिकली जब आपका ये फूड पूरा डाइजेस्ट हो जाएगा, फिर ये फूड कहाँ जाएगा, पाइलोरस में जाके एग्जिट हो जाएगा। तो आप बोल सकते हो कि कार्डिया से आपके फूड की एंट्री होती है, है ना, फंडस में फूड थोड़ा स्टोर होता है, केमिकल डाइजेशन होता है बॉडी में, और पाइलोरस से क्या होता है, एग्जिट होता है। तो आपको ये चीज़ें पता होना चाहिए। अब आपको जो Stomach है उसके अंदर आपको एक, अ, इस टाइप से स्ट्रक्चर दिखेगा जिसको हम बोलते हैं गैस्ट्रिक पिट।
पिट मतलब कि गड्ढा है ना, और गैस्ट्रिक यानी कि Stomach के अंदर। तो आपको इस टाइप से गैस्ट्रिक पिट्स दिखेंगे Stomach के अंदर। तो गैस्ट्रिक पिट का मतलब ये है कि ये थोड़ा सा यहाँ पे डिप्रेशन है आपके Stomach के स्ट्रक्चर के यहाँ पे, और ये जो स्ट्रक्चर है इस, इसके अंदर आपके स्पेशलाइज्ड ग्लैंड्स होती है। तो गैस्ट्रिक पिट के अंदर आपकी होती है ये ढेर सारी गैस्ट्रिक ग्लैंड, ठीक है। तो इन सब ग्लैंड को हम अच्छे से अभी हाईलाइट कर देंगे ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए, ठीक है। तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि कुछ सेल्स होते हैं, कुछ ग्लैंड्स होती है, उनको हमने नाम दिया है, ठीक है। जैसे कि आपका होता है P cell, G cell, C cell और डी सेल। ये कुछ हमारे सेल्स हैं जो कि गैस्ट्रिक ग्लैंड के आती है। जितने भी सेल्स हैं, है ना, गैस्ट्रिक पिट के अंदर जितने भी सेल्स हैं कुछ कुछ एंजाइम सिक्रीट करते हैं। जैसे कि आपका जो पी है, पी फॉर पैराइटल सेल, ये सिक्रीट करेगा H C L. G, G cell, G cell secrete करेगा आपका गैस्ट्रिन। फिर आपका आता है C cell, chief cell, chief cell secrete करता है आपका पेप्सिनोजन। पेप्सिनोजन किसके काम आता है? प्रोटीन के डाइजेशन में, ठीक है। फिर आपका आता है डी सेल। डी सेल क्या सिक्रीट करेगा? सोमेटोस्टेटिन, ठीक है। ये सोमेटोस्टेटिन जो है ये गैस्ट्रिन के अमाउंट को कम करता है, वो हम बाद में देखेंगे कैसे करता है। But gastrin increases the amount of H C L and somatostatin decreases the amount of H C L. तो ये जो आपने जितनी भी चीज़ें पढ़ी अभी, ये जितने भी आपने ये पैराइटल सेल पढ़ा, जी सेल पढ़ा, चीफ सेल पढ़ा और आपके ये डी सेल पढ़ा, ये सब सबको मिलाकर ही हम क्या बोलते हैं? गैस्ट्रिक ग्लैंड्स बोलते हैं। तो ये आपको समझ में आना चाहिए। तो ये आ, Stomach का एक बेसिक introduction था, Digestive system का बेसिक introduction था। नेक्स्ट Lecture में हम देखेंगे कि कैसे एच सी एल आपका पेप्सिनोजन पेप्सिन में कन्वर्ट होता है, एच सी एल कैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करता है, कैसे पी एच मेंटेन करता है, है ना, सेफेलिक फेस का गैस्ट्रिक फेस कैसे चालू होता है, what is the role of gastrin in secretion of H C L. तो ये सब चीज़ हम नेक्स्ट Lecture में देखेंगे। I hope आपको Lecture समझ में आया हो। आपको कोई सा भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शंस में या फिर मेरे को पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हैं।